नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में गुप्त राजाओं का तिथिक्रम या फिर वंशक्रम के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, गुप्त राजाओं के बारे में हम काफ़ी कुछ पहले पढ़ चुके हैं, तो आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन मिलें और आप इतिहास विषय से संबंधित जो जितनी भी एग्जाम्स लगते हैं उन सभी की तैयारी करने में आपको मदद मिल सके और आप नई इन्फॉर्मेशन प्राप्त कर सके। तो गुप्त राजाओं का जो परिचय है और गुप्त काल में कौन-कौन सी कलाएं थी और गुप्त काल की जो से संबंधित, गुप्त काल से संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं, इन सब के बारे में हम पहले से पढ़ चुके हैं। तो देखिएगा इस वीडियो में हम पढ़ते हैं गुप्त राजाओं का तिथिक्रम अर्थात वंशक्रम। कई बार पूछ लेते हैं, तो एग्जाम की दृष्टि से ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए पढ़ते हैं गुप्त राजाओं का तिथिक्रम। शुंग वंश के पतन के बाद सनातन संस्कृति की एकता को फिर से एकजुट करने का श्रेय गुप्त वंश के लोगों को जाता है। गुप्त वंश की स्थापना 320 ईस्वी लगभग 320 ईस्वी के लगभग चंद्रगुप्त प्रथम ने की थी और 510 ईस्वी तक यह वंश शासन में रहा। इस काल में कला, विज्ञान, धर्म और साहित्य का खूब विकास हुआ। लेकिन इतिहास में श्रीगुप्त तथा घटोत्कच के भी नाम मिलते हैं, जिनको गुप्त वंश से संबंधित ही माना जाता है। लेकिन गुप्त वंश की स्थापना का श्रेय चंद्रगुप्त प्रथम को ही दिया जाता है। ठीक है, गुप्त शासकों का तिथिक्रम अर्थात कालक्रम निम्नलिखित है, देखिएगा। श्रीगुप्त तथा घटोत्कच, जिसका कालक्रम है 275 से 319 ईस्वी। चंद्रगुप्त प्रथम 319 से 350 ईस्वी। समुद्रगुप्त 350 से 375 ईस्वी। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य 375 से 415 ईस्वी। कुमारगुप्त प्रथम 415 से 455 ईस्वी। स्कंदगुप्त 455 से 467 ईस्वी। पुरुगुप्त 467 से 473 ईस्वी। कुमारगुप्त द्वितीय 473 से 477 ईस्वी। बुधगुप्त 477 से चार सौ पचानवे ईस्वी। नरसिंहगुप्त बालादित्य चार सौ पचानवे से 530 ईस्वी। भानुगुप्त 510 ईस्वी। वन्यगुप्त 507 ईस्वी। कुमारगुप्त तृतीय 530 ईस्वी से 543 ईस्वी। विष्णुगुप्त 543 से 550 ईस्वी। ठीक है, तो इनमें से कालक्रम कई बार किसी शासक का पूछ लेते हैं, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अब देखिएगा गुप्त शासकों से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य।
नरसिंहगुप्त बालादित्य को छोड़कर सभी गुप्त वंशीय राजा वैदिक धर्मावलंबी थे। बालादित्य ने बौद्ध धर्म अपना लिया था। आरंभ में इनका शासन केवल मगध पर था, परंतु बाद में संपूर्ण उत्तर भारत को अपने अधीन कर लिया था। इसके बाद दक्षिण में कांजीवरम के राजा ने भी आत्मसमर्पण कर दिया था। स्कंदगुप्त के समय हुणों ने कंबोज और गांधार, जो उत्तर अफगानिस्तान में है, पर आक्रमण किया था। हुणों ने अंततः भारत में प्रवेश करना शुरू किया। हुणों का मुकाबला कर गुप्त साम्राज्य की रक्षा करना स्कंदगुप्त के राज्यकाल की सबसे बड़ी घटना थी। स्कंदगुप्त और हुणों की सेना में बड़ा भयंकर मुकाबला हुआ और गुप्त सेना विजयी हुई। हूण कभी गांधार से आगे नहीं बढ़ पाए, जबकि हूण और शाक्य जाति के लोग उस समय भारत के भिन्न भिन्न इलाकों में रहते थे। ठीक है, तो ये वीडियो छोटा ज़रूर है, लेकिन एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।